नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूटूब चैनल टूर गाइड विद नेगीजी में दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको भारत के एक ऐसे राज्य में लेकर चलूँगा जहां खुबसूरत पहाड भी हैं तो सांत समुदृत तरट भी घरे जंगल भी हैं तो वहीं एतिहासिक इस्थल भी जी हां दोस्तों हम बात कर रहे हैं पश्चिम बंगाल की। दोस्तों पश्चिम बंगाल में एक से बढ़कर एक सांदार प्रेटक इस्थल मॉजूद हैं Джहां पर घूमने हर साल बड़ी संख्या में प्रेटक आते हैं। इसके लावा यहां की संस्कृती, खान पान, लोग पर्व, पहनावा और संगीत भी भारत में अपनी एक विशेज पहचान रखते हैं तो चली फिर एक एकर करके जानते हैं पच्चिम मंगाल के 10 सबसे परसित प्रटक इस्थलों के बारे में तो दोस्तो इस लिस्ट में सबसे पहले नमबर पर आता है कोलकाता पच्चिम मंगाल के राधानी कोलकाता अपने एतिहासिक, धार्मिक और खुबसुरत परटक इस्थलों के लिए जानी जाती है दोस्तो यहां का विक्टोरिया मैमोरियल एक भवी इमारत है जो कि बिटिस सासनकाल के दोरान बनी एक सुन्दर याद है इसके अलावा आप यहां गूम सकते हैं दक्सिनेश्वर काली मंदिर में जो की मा काली का एक प्रसिद मंदिर है इसके अलावा कोलकाता का हावडा ब्रिज भी देखने लायक जगा है यह पुरा ब्रिज लोहे का बना है और अंग्रेजों के समय का बना ये पुल आज भी जस्का तस खड़ा है इसके अलावा अगर आप दुरगा पूजा के समय कोलकाता में आते हैं तो आपको यहां पर एक अलगी रंग देखने को मिलेगा इसके बाद इस लिस्ट में अगले नमबर पर आता है दार्जलिंग दोस्तो दार्जलिंग पच्चिम मंगाल का एक बेहदी सुन्दर हेल स्टेशन है यहां आपको उचे उचे पहाड चाय के बगान और पहाडों पर चलती टॉय ट्रेन भी देखने को मिल जाएगी यह जगा बिटिस टाइम से ही अपने चाय के बागाउनों के लिए काफी प्रसिद रही है यहां पर गुमने फिनने के कई स्थान है और अगर आप टॉय ट्रेन से होते हुए यहां पर आते हैं तो आपकी यातरा और भी याददर बन जाएगी यहां पर आप पहाडों पर गुमने जा सकते हैं, मठो के दर्सम कर सकते हैं, टॉय ट्रेन की सवारी कर सकते हैं, बागानों की ताजी चाय खरीद सकते हैं और यहां के लोकल फूट को इंजॉय कर सकते हैं दोस्तो इसके बाद इस लिस्ट में अगले नंबर पर आता है सिली गुडी सिली गुडी एक छोटा सा हिली स्टेशन है जिसे नौर्थ इस्ट इंडिया का गेटवे भी कहा जाता है अगर आप प्रकरती के बीच सांती और सुखत मौसम का अनुभाव चाहते हैं तो सिली गुडी बहुती अच्छी और खुबसूरत जगा है यहां आप खुबसूरत पहाडिया, मंदिर और मठो को देख सकते हैं सिली गुडी भी पच्छी मंगाल का एक फेमस टूरिस प्रेस है इसके अलावा सिली गुडी के पास आप जल्दा पारा वन्य जीव अभेरने में भी घूम सकते हैं जो की रॉयल बंगाल टाइगर्स, हाती, एक सिंग वाला गैंडा और हिरनों के लिए काफी प्रसिद है इसके बाद इस लिस्ट में अगले नंबर पर आता है कलिमपोंग दोस्तो कलिमपोंग दारजलिंग से कुछ किलोमेटर दूर इस्तिद एक छोटा सा हिल स्टेशन है ये जगा अपनी खुबसूरत घाटियों, बौध मठों और तिब्बती हस्त सिल्प के लिए बिहदी मसूर है ये जगा 1250 मिटर की उंचाई पर सिवाले की पहाड़ी की तलहटी में इस्तित है पहले के समय में यहाँ पर भूटान के राजाओं का कबजा था लेकिन बिटिसर्स ने बाद में इसे भारत में मिला लिया लोग यहाँ भीडभार से दूर सांती और अराम के लिए आते हैं यहाँ की ताजी हवा, हरी बरी पहाड़ियां और खुस्नुमा मौसम परेटकों को बहत पसंद आता है दोस्तों इसके बाद अगले स्थान पर आता है सुन्दरवन अगर आप पस्चिम बंगाल में घूमने के लिए जाते हैं तो आपको सुन्दरवन नैसनल पार्क जरूर जाना चाहिए दोस्तों सुन्दरवन का ये इलाका दुनिया में सबसे बड़े मैगरो जंगलों के लिए जाना जाता है और जो ये सुन्दरवन नेशनल पार्क है ये सुन्दरवन डेल्टा का ही एक हिस्सा है यहाँ पर रॉयल बंगाल टाइगर्ज की सबसे बड़ी आबादी रहती है इसके साथ ही आप यहाँ बड़ी संख्या में पक्सी और सरी सिर्पो को भी देख सकते हैं इसे युनेस्को की विश धरोड सूची में भी सामिल किया गया है इसके बाद इस लिस्ट में अगले नमबर पर आता है दीघा दोस्तों पश्चे मंगाल में इस्तित दीघा भी यहाँ का एक प्रसित प्रटकिस्तल है यह जगा अपने समधरित रटों और प्राकरतिक द्रिश्यों के लिए जानी जाती है पश्चे मंगाल के लोगों के लिए वीकंड इन्जोइ कनने और फैम्ली के सांथ समय बिताने के लिए यह जगा बैस्ट मानी जाती है इसके साथ ही आप यहाँ पर लजीज बंगाली डिस्के मजे भी ले सकते हैं इसके अलावा दीगा के बीचेस पर संसेट और संराइच का नजारा भी देखने लायक होता है दोस्तो इसके बाद इस लिस्ट में अगले नमबर पर आता है मुरसीदाबाद दोस्तो मुरसीदाबाद सहर अपने आप में इतिहास की कई यादों को समेटे हुए है यहाँ के भवन, महल और इमारते देखने लायक हैं यहाँ पर जातर इमारतों का निर्मान मुगलकाल के दोरान हुआ था यहाँ पर घुमने के परसिद इस्थानों में सामिल है इतिहास प्रेमी लोगों के लिए मुरसीदाबाद घुमने की एक खास जगा है दोस्तों इसके बाद इस लिष्ट में अगले नंबर पर आता है जलपाई गुडी पच्चिमंगाल में इस्ति जलपाई गुडी प्राकरतिक सुन्दरता से भरपूर एक छोटा सहर है ये जगा मुक्के रूप से चाय के बागानों, नदियों, नालों और अपनी सुन्दरता के लिए जानी जाती है यहां के राष्टी उध्यान और प्राकरतिक नजारों को देखने हर साल बड़ी संख्या में प्रेटक यहां पर आते है इसके बाद दोस्तों इस लिष्ट में अगले नंबर पर आता है वीर भूम दोस्तों वीर भूम पच्चिब बंगाल का एक प्राचीन छेतर है जिस पर कई वीर राजाओं का सासन हुआ करता था इसलिए इसका नाम वीरों की भूमी यानि वीर भूम पड़ा है वीर भूम में आपको बंगाल की संस्कृति और सब्यदा की एक अलगी जलक देखने को मिलेगी यहाँ पर गूमने के परमुक इस्थान है सांती निकेतन जहाँ पर रविंदर नाथ टैगोर जी ने विश्व भारती विश्व इध्याले की स्थापना की थी इसके अलावा आप गूम सकते हैं सक्ति पीट में, बरकेश्वर में और जैदेव केदुली में और दोस्तों इसके बाद पश्ची मंगाल में गूमने का अगला इस्थान आता है गंगा सागर गंगा सागर बंगाल की खाड़ी के पास इस्थित एक छोटा सा दूइप है ये दूइप पवित्र गंगा नदी और बंगाल की खाड़ी के संगम पर है इस जगा मा गंगा समुद्र में समाज आती है इसलिए हिंदों के लिए ये जगा बेहदी पवित्र है यहाँ पर हर साल जनवरी में एक बहुत बड़ा मेला लगता है जिसमें लाखो की संख्या में सर्धालू, मागंगा में डुक्की लगाने यहाँ पर आते हैं यह पच्ची मंगाल में इस्तित एक धार्मिक जगा है क्योंकि गर्मियों में अगर आप यहां पे आते हैं तो यहां गर्मी काफी ज़्यादा पड़ती है तो इसलिए गर्मियों में घूमने में परिसानी हो सकती है इसके अलबा अगर आप यहां के हिली स्टेसन्स पे आते हैं